तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ एल एक्स छिहत्तर सौ वाटेज एम्पलीफायर के बारे में, जो कि डुअल चैनल का एम्पलीफायर है। इस एम्पलीफायर के बारे में बात करेंगे कि इस पे कितने वाटेज का टॉप चला सकते हैं, कितने वाटेज तक का इस पे बेस का लोड डाल सकते हैं और कितना का ये पड़ेगा, सब कुछ आप लोग इस वीडियो में डिटेल में बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, स्वागत है हमारे YouTube channel P S T J blog number one में। दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो सिंपली गाइस इस सेटअप में बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का और धाकड़ एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि आहूजा का L X A series dual channel power amplifier लिए हैं, जिसका मॉडल नंबर के बारे में बात करेंगे तो इसका मॉडल नंबर आप लोग को एल एक्स ए छिहत्तर सौ देखने को मिलेगा। गाइस आप लोग को बता दूं कि ये छिहत्तर सौ वाटेज का एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी बेहतरीन और ताकतवर ये एम्पलीफायर है, जो कि आहूजा के ब्रांड के तरफ से ये एम्पलीफायर है। अभी तक से ये आहूजा कंपनी इससे अधिक वाटेज का एम्पलीफायर अभी तक नहीं निकाला है। इसके पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को टू ओम पे अड़तीस सौ वाटेज देखने को मिल जाएगा पर चैनल, और फोर ओम पे छब्बीस सौ वाटेज पर चैनल आर एम एक्स में देखने को मिल जाएगा, और एट ओम पे सोलह सौ वाटेज पर चैनल आर एम एक्स में देखने को मिल जाएगा। यानी चैनल ए पर भी आप लोग को अड़तीस सौ वाटेज टू ओम पर देखने को मिल जाएगा और चैनल बी पर भी आप लोग को अड़तीस सौ वाटेज टू ओम पर देखने को मिल जाएगा। गाइस अब हम बात करेंगे इसके ब्रिज मोड आउटपुट के बारे में कि ब्रिज मोड पे कितना वाटेज निकाल कर देता है। तो गाइस ये ब्रिज मोड पे आप लोग को एट ओम पे बावन सौ वाटेज निकाल कर आर एम एक्स देगा, जो कि केवल चैनल ए पर ही आप लोग को ब्रिज मोड आउटपुट देखने को मिलता है। इसके फोरम के बारे में बात करेंगे तो इसका फोरम आप लोग को छिहत्तर सौ वाटेज यहाँ पर एक चैनल पर देखने को मिलेगा, जो कि छिहत्तर सौ वाटेज पे या फुल लोड पे आप लोग को फोरम पे निकाल कर वाटेज दे रहा है। अब हम बात करेंगे इसके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में, तो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन एम्पलीफायर है। इसके डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करेंगे तो इसका डंपिंग फैक्टर आप लोग को चार सौ देखने को मिल जाएगा, जो कि बेस और टॉप के लिए बहुत ही हेवी और गर्दफार ये एम्पलीफायर है। इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो इसका नेट वेट आप लोग को उनचालीस के जी पाँच सौ ग्राम देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये हैवी वजन वाला ये एम्पलीफायर है। अब गाइस हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो गाइस आप लोग को बता दूं कि हो सकता है कि जितना भी इसमें हम मटेरियल बताए टोटल का प्राइस बताएंगे आगे चलकर, तो हो सकता है कि आपके मार्केट में यहाँ पे दो हज़ार चार हज़ार ऊपर नीचे हो जाए, तो आप लोग वहाँ पे अपना मैनेज कीजिएगा, क्योंकि गाइस हमारे मार्केट में इसका प्राइस कुछ और चलता है, आपके मार्केट में इसका प्राइस कुछ और हो सकता है। तो गाइस अब हम बात करेंगे इसके अप्रोक्स प्राइस के बारे में, तो इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पैंसठ हज़ार से सत्तर हज़ार आठ सौ निन्यानवे।
रुपया के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। इतने प्राइस रेंज में अगर आप लोग को मिल जाता है तो काफ़ी ये बेस्ट एम्पलीफायर है दोस्तों, जो कि छिहत्तर सौ वाटेज का है। आप लोग समझ सकते हैं कि छिहत्तर सौ वाटेज का है तो इस पर कितना हैवी वाटेज का बेस चलेगा और कितना हैवी वाटेज का इस पर टॉप हम चला सकते हैं। तो गाइस कितने वाटेज का टॉप चलाएंगे, कितने वाटेज का बेस चलाएंगे, सब कुछ आप लोग को इसी वीडियो में आगे देखने को मिलेगा। और दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, तभी आप लोग को समझ में आएगा कि ये एम्पलीफायर कितना ताकतवर है, कितना इस पर हैवी का टॉप चला सकते हैं और कितना हैवी वाटेज का इस पर बेस चल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को हैवी वाटेज का टॉप चलाने के लिए यहाँ पर हम studio master loud speaker system लिए हैं। गाइस अगर आप लोग चाहेंगे तो दूसरे भी ब्रांड का कोई स्पीकर लेकर अलग से कैबिनेट में फिट करके चला सकते हैं। बट गाइस आप लोग से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि जब आप लोग हैवी टॉप बनाना चाहते हैं तो आप लोग लोकल कंपनी का कोई भी स्पीकर मत लीजिए, ना लोकल कंपनी का कोई भी कैबिनेट लीजिए, क्योंकि गाइस अगर आप लोग अठारह सौ, उन्नीस सौ, सत्रह सौ वाटेज का टॉप बना रहे हैं तो आप लोग समझ सकते हैं कि उसके अंदर से कितना हैवी वाटेज जनरेट होगा। तो आप लोग का लोकल कैबिनेट रहेगा या लोकल स्पीकर रहेगा तो बिल्कुल ही वहाँ पर नहीं टिकेगा हैवी एम्पलीफायर के सामने। तो गाइस मेरा रिक्वेस्ट है यही कि आप लोग कंपनी का टॉप यूज कीजिए और दोस्तों बहुत ही बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर स्टूडियो मास्टर का लाउड स्पीकर सिस्टम लिया है, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को फायर उनसठ देखने को मिल जाएगा। इसके पावर रेटिंग के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर रेटिंग आप लोग को सत्रह सौ वाटेज आरएमएक्स देखने को मिल जाएगा और चौंतीस सौ वाटेज इसका पीक वाट देखने को मिल जाएगा। गाइस यही हमें बेस्ट लगता है स्टूडियो मास्टर चाहे अनदर कोई भी कंपनी का हो, उसमें अगर आप लोग को पीक वाट देखने को मिल रहा है तो ठीक है। मान लीजिए मेरा सत्रह सौ वाटेज का टॉप है, कभी इसमें कंपटीशन में हम यहाँ पे दो हज़ार वाटेज पर भी बजाने लगे इस टॉप को, तो मेरा यहाँ पर टॉप कोई भी फॉल्ट नहीं होगा, ना मेरा स्पीकर जलेगा और ना मेरे कोई भी टॉप में फॉल्ट होने वाला नहीं है, क्योंकि सत्रह सौ वाटेज का ये टॉप है और इसका ये आप लोग को पीक वाट चौंतीस सौ वाटेज देखने को मिल रहा है। तो पीक वाट का मतलब ही होता है कि अगर आप लोग को अठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार भी लोड डालकर इसमें बजिएगा तो आपका स्पीकर बिल्कुल ही नहीं जलेगा। इसके फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे तो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को चालीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। इसके इंपिडेंस के बारे में बात करेंगे तो इसका इंपिडेंस आप लोग को फोरम देखने को मिल जाएगा। इसके सेंसिटिविटी के बारे में बात करेंगे तो इसका सेंसिटिविटी आप लोग को एक सौ एक डीबी देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन है। दोस्तों ये मिड बेस वाला ये टॉप है, जो कि अगर आप लोग इतने वाटेज का टॉप कहीं भी यूज कीजिएगा और दोस्तों बजिएगा तो वहाँ पे बिल्कुल ही भूकंप जैसा ला देगा ये डीजे सेटअप। इसके स्पीकर कॉइल साइज के बारे में बात करेंगे तो इसके स्पीकर के अंदर जो वॉइस कॉइल लगा है उसका साइज आप लोग को चार इंच देखने को मिलेगा और जो इसके अंदर आप लोग को एच एफ लगा है उसका इंच आप लोग को तीन इंच देखने को मिलेगा उसके वॉइस कॉल का। इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो गाइस आप लोग को इसका नेट वेट थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि हेवी वाटेज का टॉप है तो इसका आप लोग को वजन भी ज़्यादा फेस करना पड़ेगा। तो गाइस इसका नेट वेट आप लोग को बासठ के जी देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग समझ सकते हैं कि एक टॉप बासठ के जी का है तो काफ़ी ये बेहतरीन हेवी वजन का ये टॉप है। अब गाइस हम बात करेंगे इसके अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पचपन हज़ार से साठ हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। अगर गाइस आप लोग चाहते हैं कि इससे कम प्राइस में अपना सत्रह सौ वाटेज का टॉप बना ले तो गाइस अदर भी कंपनी का आप लोग ले सकते हैं, जो कि काफ़ी आपके लिए बेस्ट रहेगा, आप लोग ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर टॉप मेरा कंप्लीट हो गया। अब गाइस हम बात करेंगे कि कितने हैवी वाटेज का यहाँ पर बेस यूज कर पाएंगे इस एम्पलीफायर पे। तो गाइस यहाँ पर हम आहूजा का P S subwoofer dual bass यहाँ पर यूज करने वाले हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एस डब्ल्यू एक्स छब्बीस सौ देखने को मिल जाएगा। इसके पावर रेटिंग के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर रेटिंग आप लोग को छब्बीस सौ वाटेज आरएमएक्स देखने को मिल जाएगा और बावन सौ वाटेज आप लोग को इसका प्रोग्रामिंग वाट देखने को मिल जाएगा। इसके इंपिडेंस के बारे में बात करेंगे तो इसका इंपिडेंस आप लोग को फोरम देखने को मिल जाएगा। इसके फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे तो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को पैंतीस से दो सौ हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये लो फ्रिक्वेंसी वाला बेस है। इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो इसका नेट वेट आप लोग को एक सौ पाँच के जी देखने को मिलेगा, जो कि गाइस आप लोग समझ सकते हैं कि छब्बीस सौ वाटेज का बेस है, जिसके अंदर आप लोग को दो डुअल बेस अठारह इंची के दो स्पीकर लगे रहते हैं, जो कि एक स्पीकर तेरह सौ वाटेज का है तो दो स्पीकर छब्बीस सौ वाटेज का हो जाता है। और इसका इंपिडेंस आप लोग को इसलिए फोरम देखने को मिलता है क्योंकि इसके अंदर आप लोग को दो स्पीकर देखने को मिल जाता है एट एट ओम का। तो गाइस इसका नेट वेट इसलिए ज़्यादा हो रहा है क्योंकि ये हैवी बेस है, हैवी पंची आप लोग को साउंड वाइब्रेशन इसके द्वारा सुनने को मिल जाएगा और इसका कैबिनेट भी काफ़ी हैवी होता है। तो गाइस इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को उनसठ हज़ार सात सौ तीस रुपया देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बेहतरीन है इतने प्राइस रेंज में डुअल बेस जो कि छब्बीस सौ वाटेज का है। अब गाइस हम बात करेंगे कि इस एम्पलीफायर पे कैसे इस बेस को और टॉप को कनेक्शन करना है। ऐसा हम बात ये भी करेंगे कि इस एम्पलीफायर पे कितना टॉप चला सकते हैं और कितना बेस चला सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम दो टॉप लेने वाले हैं, जो कि एक चैनल पे दो टॉप चलाने वाले हैं और दूसरे चैनल पे हेवी वाटेज का दो बेस चलाने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर जो हम टॉप लिए हैं, जो कि स्टूडियो मास्टर का सत्रह सौ वाटेज का टॉप है, तो काफ़ी ये हेवी वाटेज का टॉप है। तो गाइस यहाँ पर दो टॉप को एक चैनल पे चलाना है, तो मेरा जो एम्पलीफायर है तो टू ओम पे आप लोग को अड़तीस सौ वाटेज निकाल कर दे रहा है पर चैनल। तो गाइस यहाँ पर जो मेरा यहाँ पर टॉप है सत्रह सौ वाटेज का है और इसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जा रहा है। तो दो टॉप को पैरेलल कनेक्शन कीजिएगा यानी एक में, तो फोर ओम से क्या हो जाएगा टू ओम और उसका वाटेज हो जाएगा सत्रह दूना चौंतीस सौ वाटेज। तो इसका कनेक्शन सिंपल सा है कि टू ओम पे मेरा एम्पलीफायर अड़तीस सौ वाटेज दे रहा है, चार सौ वाटेज एक्स्ट्रा भी देगा तो कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरा जो स्पीकर है एक्स्ट्रा पावर हैंडल कर सकता है। आप लोग को पहले भी बता दिए कि मेरा स्पीकर बिल्कुल ही नहीं जलेगा। तो एक चैनल पे, चैनल ए पे आप लोग इस दोनों टॉप को कनेक्शन कर सकते हैं। अब गाइस सब बात करेंगे कि अगर आप लोग इस पे केवल टॉप ही चलाना चाहते हैं तो इसी तरीका से चैनल बी पर भी दो टॉप और ऐड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन चलेगा। बट गाइस यहाँ पर हम बेस ऐड करने वाले हैं, तो बेस को कैसे चलाएंगे? तो सिंपली गाइस मेरा जो एम्पलीफायर है फोरम पे छब्बीस सौ वाटेज दे रहा है और यहाँ पर जो हम सबवूफर लिए हैं, जो डुअल बेस लिए हैं, अभी छब्बीस सौ वाटेज फोरम पर इसको चाहिए। तो गाइस इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि एक जो डुअल बेस है इसको लगा देना है फोरम पे, और दोस्तों छब्बीस सौ वाटेज इसका भी हो रहा है, छब्बीस सौ वाटेज एम्पलीफायर का हो रहा है, तो कोई इसमें प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। यानी एक चैनल पे डुअल बेस एक चलेगा और दूसरे चैनल पर आप लोग का दो टॉप चलेगा, काफ़ी बेस्ट चलेगा। गाइस अब हम बात करेंगे कि इस एम्पलीफायर पे अगर हम लोग को चार बेस ही चलाना पड़े तो कैसे चलाएंगे। तो गाइस अगर आप लोग डुअल बेस चलाना चाहते हैं तो चार बेस हो जाएगा, क्योंकि एक डुअल बेस के अंदर दो बेस होता है, दो स्पीकर होता है। तो अगर आप लोग एक चैनल पे एक डुअल बेस लगाइएगा तो दूसरे चैनल पर भी एक डुअल बेस लगा दीजिएगा, इजीली चलेगा, फोरम लोड पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट दोस्तों अगर आप लोग दो दो डुअल बेस चलाना चाहते हैं एक एक चैनल पे तो ऐसे भी चल जाएगा। एक दो हज़ार वाटेज का डुअल बेस आता है जो कि चार हज़ार लोड हो जाएगा टू ओम पे, तो अड़तीस सौ वाटेज दे रहा है, तो दो सौ वाटेज कोई वैल्यू नहीं रहेगा इस एम्पलीफायर के लिए। बट थोड़ा सा वहाँ पे आप लोग को हेवी पंची आवाज़ कम सुनने को मिल जाएगा, यानी वाइब्रेशन आप लोग को कम देखने को मिलेगा। तो गाइस इसका कनेक्शन ये भी रहेगा कि अगर आप लोग इस एम्पलीफायर पे आप लोग चार डुअल बेस ऑपरेट करना चाहते हैं तो एक चैनल पे दो डुअल बेस और दूसरे चैनल पे दो डुअल बेस, जो कि एक बेस आपका रहेगा दो हज़ार वाटेज का, और इसका इम्पीडेंस आप लोग को फोरम देखने को मिलेगा। तो गाइस इस टाइप से आप लोग इस पे कनेक्शन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन और बहुत ही हैवी और दोस्तों ये भूकंप ला देने वाला सेटअप है, क्योंकि गाइस आप लोग समझ सकते हैं कि सत्रह सौ वाटेज का टॉप जहाँ भी बजेगा तो आप लोग को बेस और मिड बहुत ही ज़बरदस्त मिलने वाला है, और छब्बीस सौ वाटेज का बेस भी लगा है। तो गाइस आप लोग समझ सकते हैं कि केवल दो टॉप और दो बेस से गर्दाफार होने वाला है ये सेटअप में, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन है। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का कंटेंट आपके लिए लाता रहूं। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।